Hello friends, welcome to modulation. मेरा नाम है रजनीश और दोस्तों Concept Talk के इस वीडियो में आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि है artificial intelligence, उसको समझने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं artificial intelligence और उससे रिलेटेड दो तीन चार चीजें और हैं जो मैं आपको बताऊंगा। एक ऑब्जेक्टिव बहुत फेमस जो है इंपॉर्टेंट है, जो कि बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा भी जा चुका है, देयरफॉर मैं वो भी कवर करूंगा। चलिए देखते हैं artificial intelligence है क्या। Artificial intelligence, artificial intelligence क्या है कि it is refers to the development of computer systems that can perform tasks that typically require human intelligence such as learning, reasoning, problem solving and perception. It is a broad field with various applications from natural language processing to computer vision. ठीक है, ये तो आपको लैंग्वेज, चलिए अब मैं बताता हूं आपको। ठीक है, ऐसी चीजें जो कि human intelligence कर सकती है, जैसे रीजनिंग, लॉजिक लगाना, ठीक है, दिमाग लगाना, ये जो हम दिमाग लगाना बोलते हैं ना, human intelligence की चीजें जब हम डिजिटल मीडियम से, कंप्यूटर के माध्यम से करते हैं, इसे कहते हैं artificial intelligence. ठीक है, एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा, इसमें बहुत सारी चीजें आती हैं। जैसे एक चीज है machine learning, internet of things, big data, इनको समझेंगे और इससे हमारा और क्लियर हुआ artificial intelligence. ठीक है, तो मशीन लर्निंग क्या होती है कि मशीन को जो है ना इनपुट बहुत ज्यादा जो है ना डेटा से कुछ एल्गोरिदम बना दिया जाता है। ठीक है, एल्गोरिदम क्या है, एक तरह का सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है, वो दे दे दिए गए हैं कंप्यूटर को। अब वो उसके हिसाब पे उसको हर बार आपको जो है ना टाइप नहीं करना पड़ता या बताना नहीं पड़ता कि ये टास्क परफॉर्म करना है। अब उस एल्गोरिदम के हिसाब से वो बहुत सारे डेटा को कलेक्ट करके एक जगह पे और अपने एक इंटेलिजेंस की, के हिसाब से वो क्या करेगा कि मशीन सीख जाएगी चीजों को और उसके हिसाब से काम को आगे बढ़ाएगी। This is machine learning. ठीक है, बहुत सारा जो है कल मतलब कि डेटा जो है आप उसके पास अवेलेबल है, ठीक है, और उससे जो है मतलब कि डेटा और एक्सपीरियंस है, और जितना आप यूज करेंगे इसको वो और बेटर होता जाएगा, because it learns from data and experience. इसी के बेस पे आती है एक चीज जिसे हम बोलते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स। आईओटी या इंटरनेट ऑफ थिंग्स का मतलब है इंटरकनेक्टेड नेटवर्क्स होते हैं जिनके थ्रू आप बहुत सारी चीजें कर सकते हो, जैसे स्मार्ट होम्स, एलेक्सा को कनेक्ट कर दिया, एलेक्सा से आप बोल रहे हो वो जो है लाइट ऑफ कर दे रही है, लाइट ऑन कर दे रही है, टीवी ऑन कर दे रहा है, टीवी ऑफ कर दे रहा है। तो एक जो कनेक्टेड नेटवर्क बनता है ना डिफरेंट machines का, डिफरेंट डिवाइसेस का, इसको हम कहते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स। ठीक है, और एक चीज बता दो, बिग डेटा। बिग डेटा क्या है? सीधी सी बात है, बिग और data. Data is the new oil, ये कहा था मुकेश अंबानी ने जियो के लॉन्च पे। तो क्यों बोला था ऐसा? ऑयल क्या है? ऑयल जैसे इकोनॉमी, ऑयल के एक्सप्लोरेशन के बाद एक नई इकोनॉमी खुल गई, ऑयल इकोनॉमी। जितने भी आप मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज हैं आप देखोगे वो ऑयल इकोनॉमी है, ऑयल के बेसिस पे उन्होंने ग्रो करा। बाद में दुबई इस चीज को समझ गया, वो जो उसके उस लीडर जो है वो बहुत ही विजनरी लीडर हैं, उन्होंने समझा कि ये ऑयल जो है ये नॉन रिन्यूएबल है, कभी ना कभी खत्म हो जाएगा, हमें कुछ तो करना होगा। तो उन्होंने टूरिज्म पे बहुत ज्यादा फोकस किया। लोग दुबई जाते हैं ना घूमने के लिए, क्यों? टूरिज्म बहुत फोकस किया। और दुबई का एक सिंपल सा फंडा है कि आपको कुछ बनाना हमारी कंट्री में तो बनाए, बिल्कुल you are welcome, but it should be the only one in the world और it should be the biggest one in the world. Disneyland जब दुबई गई थी तो उन्होंने बोला कि हम बनाएँगे, इन्होंने बोला बिल्कुल बनाएँगे, you are very welcome, but there is a condition, आपको दुनिया का सबसे बड़ा डिज्नीलैंड यहाँ बनाना होगा, we'll provide you the space. But Disneyland rejected the offer because they said that we are an American company and we cannot make a Disneyland park which is bigger than that is that of America. ठीक है, अमेरिका से बड़ा यहाँ नहीं बनाएँगे। उन्होंने बोला ठीक है आप जाओ, वो चले गए, इन्होंने अपना एक पार्क बना लिया उससे बड़ा। या तो ओनली वन होगा या फिर बिगेस्ट वन होगा। ये क्यों कर रहे हैं? टूरिज्म को अट्रैक्ट करने के लिए, टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है। तो ये है आपको मैंने डेट, उसी तरह से डेटा है आज के डेट में, data is the new oil, कि डेटा जिसके पास ज्यादा है वो ही राज करेगा आगे आने वाली सदियों को, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं data is the new oil. अब क्या है कि डेटा तो है, बहुत ज्यादा डेटा है। आप जैसे मान के चले आप स्क्रॉल करते हो ना, आप देखो कि यूट्यूब पे आपके पसंद की चीजें कैसे मिल जा रही हैं, या फ्लिपकार्ट पे एक जूता सर्च करो, अमेजॉन पर सर्च करो, मिंत्रा पर सर्च करो और फिर इंस्टाग्राम चलाओ, उस पर आपका वही जूता आपको बार-बार शो करेगा। क्यों? There is a reason. यही है बिग डेटा एनालिटिक्स, ठीक है। बहुत ज्यादा डेटा है उसको जो है ना एनालाइज किया जाता है, ठीक है। वो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ करती हैं क्योंकि उसके लिए वो चाहिए, उतना कंप्यूटर चाहिए, उस हिसाब से लोग उस तरह के स्किल्ड चाहिए। डेटा साइंटिस्ट जो है बहुत आज के डेट में ल्यूक्रेटिव जॉब है, तो वो उसको एनालाइज करके एक तरह से उसके यूजेस के हिसाब से उसको इंटरप्रेट करते हैं। अब बिग डेटा में तीन चीजें होती है, three V's of big data, velocity, आप, आपको वैरायटी और वॉल्यूम। वॉल्यूम, वेलोसिटी, वैरायटी। बहुत ज्यादा वॉल्यूम है, बहुत तेजी में आ रहा है और बहुत वैरायटी है, इसको एनालाइज किया जाता है और ये जो है ना एल्गोरिदम क्रिएट करता है, ठीक है, इसी के थ्रू। और इसके थ्रू मशीन सीखती है चीजों को कि हमें ये चीज ऐसे हो रही है और आप जितना यूज करोगे वो उतना बेटर होती जाएगी, ठीक है। और इसी को हम कहते हैं artificial intelligence. ये जो डिजिटल मीडियम यूज कर रहे हैं हम चीजों को समझने के लिए, जैसे आप एक चीज बता रहा हूं, अब आप देखोगे अगर गूगल आप फोटोज यूज करते हो तो गूगल फोटोज ऑटोमेटिकली पहचान जा रहा है कि ये आप हैं, इट इज यू, या फिर कोई इंस-, वो अलग से ना स्लॉट बना लेते हैं कि ये एक इंसान है, वो कैसे है, इमेज रिकग्निशन, इमेज को रिकग्नाइज कर रहे हैं कैसे, एल्गोरिदम बेस्ड है, ठीक है। यही है artificial intelligence. और बहुत फेमस है चैट जीपीटी, आपको पता होगा, बहुत ज्यादा ऐसे बहुत ज्यादा टूल्स हैं, आपको चैट जीपीटी पता होगा। चैट जीपीटी ठीक है, लेकिन जीपीटी का फुल फॉर्म क्या है ये समझिए।
Generative pre train transformer, ये याद रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, ये आ सकता है क्वेश्चन में। What is the full form of GPT? Generative pre train transformer. I hope आपको चीजें समझ आई होंगी, ठीक है, और आपके लिए इजी हो गया होगा हर कुछ, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और एक चीज कि आप लोग प्लीज मॉड्यूलेशन डॉट इन पे जा सकते हैं या मॉड्यूलेशन इंस्टीट्यूट 2.0 ऐप को डाउनलोड करें, वहां आपको हमारी CUET ऐप के बारे, CUET कोर्स के बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी। हमने स्पेसिफिकली टेलर मेड क्यूरेट किया आपके लिए कोर्स, ताकि आप हर कुछ अच्छे से समझ पाए और आपको कोई रेफरेंस बुक ना देखना पड़े। For more information you can call us on nine zero one five seven eight one triple nine. आप मॉड्यूलेशन CUET 2024 जो है टेलीग्राम चैनल में भी ज्वाइन हो सकते हैं, वहां हम अपडेट्स वगैरह डालते रहते हैं। कम्युनिटी पोस्ट पे कुछ क्वेश्चंस आते हैं उसको आप ट्राई करो, एमसीक्यूज बनाने होंगे, without it you can not succeed, तो आप उसको ट्राई कर सकते हैं। साथ में हम पोस्ट डालते हैं उसको ध्यान दें, ठीक है। और प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, थोड़ा शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कोई प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में डालें, I will be more than happy to assist you with that, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। Till then take care and keep on revising things. Thank you.